नमस्कार, मैं रंजन सैनी और आप देख रहे हैं BijnorExpress. बिजनौर में दो पुलिसकर्मियों ने वर्दी को दागदार करते हुए अपने दो गुर्गों से मिलकर एक कंटेनर चालक से 20 लाख रुपए की डिमांड कर डाली। कंटेनर चालक को चारों लोगों ने एक राय होकर कमरे में कैद कर लिया और 20 लाख रुपए की डिमांड करने लगे। मामले में कंटेनर मालिक की ओर से पुलिस को तहरीर दी गई तो पुलिस ने मुकदमा दर्ज कर लिया। जांच के दौरान दो पुलिसकर्मियों के चेहरे से भी नकाब उतरा और पुलिस ने मामले में शामिल दोनों पुलिसकर्मियों और उनके दोनों साथियों को गिरफ्तार कर लिया है। दरअसल बिजनौर में तैनात दो पुलिसकर्मी सोनू व लोकेंद्र ने वर्दी को दागदार करते हुए अपने दो गुर्गों से मिलकर लाखों रुपए ऐंठने का प्लान बनाया। बिजनौर पीआरबी 112 पर तैनात पुलिसकर्मी सोनू व लोकेंद्र ने अपने दो गुर्गों साजिद व गुड्डू से मिलकर एक कंटेनर चालक को पकड़कर एक अंधेरी कोठरी में बंद कर दिया। साजिद व गुड्डू ने कंटेनर को रोककर अपने आप को एनसीबी का सरकारी अधिकारी बताया और कंटेनर चालक से 20 लाख रुपए की डिमांड कर डाली। कंटेनर में बीड़ी सिगरेट लदी हुई थी, जिस पर एनसीबी के अधिकारी बनकर दोनों आरोपियों ने टैक्स चोरी करने का दबाव बनाते हुए उनसे 20 लाख रुपए की डिमांड की। मामले से पर्दा तब उठा जब कंटेनर मालिक को शक हुआ तो कंटेनर मालिक ने पुलिस में तहरीर देकर फर्जी अधिकारियों को गिरफ्तार करने की मांग की। मामले की जांच बिजनौर सीओ अनिल कुमार को सौंपी गई। बिजनौर सीओ अनिल कुमार की जांच ने पूरे मामले से पर्दा हटा दिया। बिजनौर सीओ अनिल कुमार की जांच में आया कि घटना में दो पुलिसकर्मी भी शामिल हैं, जिनका नाम लोकेंद्र व सोनू है। आपको बता दें कि सोनू बिजनौर पीआरबी 112 पर तैनात हैं, जबकि लोकेंद्र थाना कोतवाली शहर में ही तैनात हैं। बिजनौर एसपी सिटी प्रवीण रंजन सिंह ने घटना का खुलासा करते हुए दोनों पुलिसकर्मियों सहित चारों को जेल भेजने की बात बयां की है। BijnorExpress के साथ संवाददाता आकिफ अंसारी, बिजनौर।
कि डिडौली जनपद अमरोहा का रहने वाला है, उसने एक अभियोग पंजीकृत कराया कि कुछ लोगों ने एनसीबी के अधिकारी बनकर हमारी ट्रक जो माल लेके आसाम से आ रही थी उसको रोक के और ट्रक कहीं खड़ा कर दिया है और ड्राइवर को साथ में ले गए हैं। इस सूचना पर तत्काल अभियोग पंजीकृत किया गया। तीन टीमें हमारी इन सबको ढूंढने में लगी। ड्राइवर जब तलाशते हुए पकड़ में आया तो उसने बताया कि हमें दो लोग जिनका नाम गुड्डू और साजिद है जो मुरादाबाद के रहने वाले हैं, इनके साथ जो दो आरक्षी यहाँ जनपद बिजनौर के, उसमें से एक का नाम सोनू यादव, दूसरा लोकेंद्र है। सोनू पीआरबी मोबाइल का ड्राइवर है हरे लोकेंद्र कोतवाली नगर पर नियुक्त है। इन दोनों के सहयोग से ट्रक को रोक के ड्राइवर को जो कांस्टेबल है उसके कमरे पर ले जाके बंधक बनाया। उसके मालिक से 20 लाख रुपए की मांग की जा रही थी। ड्राइवर किसी तरह वहां से निकल के भागा। उसने अपने मालिक को बताया, इसके आधार पर यह सूचना प्राप्त हुई। इन सब की गिरफ्तारी के बाद जब पूछताछ की गई तो यह तथ्य प्रकाश में आया कि मुरादाबाद में एक चौकी पर नियुक्त एक पुलिसकर्मी, उसके बाद फिर परिवहन शाखा में नियुक्त एक कांस्टेबल ड्राइवर ने यहाँ सोनू का नंबर इन गुड्डू।
बिजनौर की सभी ताज़ा खबरों से जुड़े रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को बेल आइकन पर क्लिक कर सब्सक्राइब करें।